हेलो गाइस आपका स्वागत है ब्रेशन पैलेट में तो आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूँ कि हम कैसे गोले को कम बजट में डैकुरेट कर सकते हैं तो यहाँ पर मेरे पास कोई बहुत ज़्यादा महेंगा समान नहीं है एक नैट का पीस है, कुछ फ्लावर है, बटर फ्लाई है और कलावा है राखी के बच्चे हुए पीसे हैं, लटकन वगरा और कुछ मिरर है तो मैं इनी सब को यूज करकर आज यह अपना गोला जो है वो डैकुरेट करने वाली हूँ तो देखते हैं क्या के समान लगता है इस में इन में से तो इस तरह से आप नैट को बिचा कर गोले को कवर करके उपर की तरफ एक नॉट बान देंगे अगर आपके पास इस तरह नैट नहीं हो तो ब्रॉकेट का कपड़ा होगा या सूट के जो पीसेज बच जाते हैं सारी के पीसेज बच जाते हैं कुछ शाइन वाले पीसेज हो या पर कितीमा कुछ वर्क हो मोती वगरा का सिक्वेंस का तो आप वो सब यूज़ कर सकते हैं तो इस तरह आपने नॉट पान देनी है इस तरह जब हम डेकुरेट के वे गुले रखते हैं पूजा में तो जो पोटोग्राफ में या फिर वीडियो में बहुत अच्छे लगते हैं जब आते हैं ये इस तरह जो भी थोड़ा सा एक्स्टर नैट लगे आपको तो वह आपको कट कर देनी है अब इस तरह रिबन लेंगे आप गोल्डन ले सकते हैं फिल्वर ले सकते हैं या फिर जैसा आपको कलर अच्छा लगता हो रैड है येलो है इस तरह की जो कलर हम पूजा में यूज कर सकते हैं वो कलर क्या रिबन लेकर इस तरह से अच्छे से चिपका लेंगे उसे अब इस तरह के जो कपड़े के फ्लावर है उसे आप लगाएंगे यहाँ पर आप बटरफ्लाई भी लगा सकते थे लेकिन मैंने फ्लावर चूस करें अब यह है मेरे पास राखी की लटकन जिसे मैं आप पर अच्छे से टाई कर रही हूँ मुझे पका पता है कि वीडियो देखने के बाद आपना राखी आने वाली और इस तरह कोई भी राखी उसकी लटकन थ्रो नहीं करेंगे समाल के रखेंगे ताकि वह आगया आपकी क्राफ्ट में काम है और यह देखिए हमारा क्यूट सा गोला जो है वो बहुत सस्ते में रैडी हो गया है इसमें कोई बहुत ज़्यादा ताम जाम नहीं लगा है वीडियो देखने के लिए थैंक यू गाइस ऐसी मुझे प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत सारा थैंक यू